हेलो स्टूडेंट्स, आज हम करेंगे वर्कशीट नंबर 133। ये इंग्लिश की वर्कशीट है class 3 के लिए और डेट है 16 दिसंबर 2020। ये वर्कशीट आपकी इंग्लिश की बुक मैरीगोल्ड से ली गई है। Unit 5 the balloon man, poem, page number है 43। स्टूडेंट्स, वर्कशीट स्टार्ट करने से पहले प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन ज़रूर दबाइए, जिससे लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुंचे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की worksheet. Let's start. Do you know today is Vijay Diwas? क्या आप जानते हैं आज विजय दिवस है? अब विजय दिवस नाम से ही समझ आ रहा है कि इस दिन विजय यानी जीत हुई थी। It is celebrated on the sixteenth of December every year in our country to salute the bravery and valor of our soldiers in the liberation of Bangladesh in 1971. ये हर साल सेलिब्रेट मनाया जाता है। हर साल कितने दिसंबर को? 16 दिसंबर को, आज के दिन हर साल मनाया जाता है हमारी कंट्री में। कंट्री यानी हमारे देश में मनाया जाता है बच्चों। किसके लिए? अपने सोल्जर्स को सैल्यूट करने के लिए, अपने सोल्जर्स की बहादुरी, उनकी हिम्मत को सैल्यूट करने के लिए। क्योंकि बच्चों इस दिन बांग्लादेश के जो सिपाही थे, बांग्लादेश के जो सोल्जर्स थे, उन्हें मुक्ति मिली थी। मुक्ति यानी उनकी विजय हो गई थी, फ्री हो गया था बांग्लादेश। किससे? पाकिस्तान से। बांग्लादेश और पाकिस्तान की लड़ाई हुई थी 1971 में, जिसमें बांग्लादेश के सोल्जर्स ने विजय पाई थी। इसलिए आज के दिन विजय दिवस मनाया जाता है, क्योंकि उन्होंने आज ही ये जंग जीती थी। तो चलिए अब स्टार्ट करते हैं आज की worksheet. Good morning lovely students, hope you all are spreading happiness with your smileys. शुभ प्रभात प्यारे बच्चों, आशा है कि आप खुशियां फैला रहे होंगे अपनी प्यारी प्यारी मुस्कुराहट से। तो चलिए इसी के साथ फर्स्ट क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। The following line is from the poem, read it carefully. जो ये लाइन दे रखी है ना मोटे मोटे में, ये एक बैलून मैन वाली पोयम की है। इसे हमें ढंग से यानी केयरफुली पढ़ना है। Some are big and some are small. अगर आप इसमें ध्यान दें तो यहाँ पर दो चीज़ें मोटे मोटे में दिखाई गई हैं, बड़ी बड़ी, एक बिग और एक स्मॉल। आपको पता है ये क्या है? ये अपोजिट वर्ड्स हैं। Do you know what are opposite word? Opposite word यानी उल्टे शब्द, उल्टे यानी एक दूसरे से उल्टे अर्थ वाले। बच्चों चलिए अब इनका मतलब समझ लेते हैं।
The two words big and small are the opposite of each other. Look at few more opposite words along with their pictures below. देखिए बच्चों, अपोजिट वर्ड्स यानी एक दूसरे से एकदम उल्टे अर्थ वाले शब्द, जैसे बिग स्मॉल और क्लीन डर्टी, यानी बड़ा छोटा, सुंदर बेकार। और ऐसे कई वर्ड्स होते हैं ना, big small, old young, full empty. तो देखिए कितने सारे दे रखे हैं, फुल भरा हुआ, उसका एकदम उल्टा हो गया एम्प्टी यानी खाली, ओल्ड बूढ़े और यंग यानी जवान, फास्ट जल्दी, स्लो धीरे, लाइट रोशनी, डार्क अंधेरा। तो जो उल्टे अर्थ वाले शब्द होते हैं ना, उन्हें हम कहते हैं अपोजिट वर्ड। याद रखिएगा बच्चों। अब देखो, now let us rewrite the sentences given below using the opposite of the underline words. अब हमें क्या करना है, इन इन लाइन दे रखी है ना एक, इस लाइन को, इस लाइन में एक जो फास्ट है वो रेड कलर में दे रखा है, तो हमें फास्ट का अपोजिट वर्ड लिखना है। तो हम इस पूरे सेंटेंस को दोबारा से लिखेंगे और फास्ट का अपोजिट वर्ड डाल देंगे इस सेंटेंस में। जैसे देखो, I can run really slow, हमने फास्ट का अपोजिट वर्ड ले आए जो है स्लो, तो हमें फास्ट का अपोजिट वर्ड डालना था, है ना। रेड कलर में जो वर्ड्स हैं उनको हमें अपोजिट कर देना है। The cupboard in my room is full, अब फुल है रेड कलर में, अब इसका अपोजिट करेंगे, क्या हुआ, the cupboard in my room is empty. Full का मतलब भरा हुआ, एम्प्टी का मतलब खाली। चलो बच्चों अब इन सेंटेंसेस का मतलब समझते हैं। I can run really fast, मैं सच में तेज दौड़ सकता हूँ। इसका उल्टा करो, I can run really slow, मैं सच में धीरे दौड़ सकता हूँ। The cupboard in my room is full, मेरा जो कपबोर्ड का मतलब यानी अलमारी, ठीक है, जिसमें आप अपने कपड़े रखते हैं, ठीक है। In my room is full, मेरा रूम का कपबोर्ड भरा हुआ है। इसका उल्टा, my cupboard in my room is empty, मेरे रूम का कपबोर्ड खाली है। तो इस तरीके से इसको करेंगे। सबसे पहले अपनी कॉपी में क्वेश्चन लिखो, फिर आंसर डालकर इस तरीके से उसका अपोजिट करो। चलो अब स्टूडेंट्स देखते हैं second question. As we are talking about the rainbow, let's check out this rainy day scene and write few sentences based on the hints provided in the cloud. अब रेनबो की बात करते हुए हम क्या करने जा रहे हैं, रेनी डे सीन को देखने जा रहे हैं जो कि यहाँ पर इस पिक्चर में दिया गया है। इस रेनी डे सीन को देखकर आपको कुछ लाइंस लिखनी है जो कि दे रखी हैं क्लाउड में। क्लाउड में हिंट्स दे रखी हैं एक तरीके से। देखिए, अम्ब्रेला, पडल्स, क्लाउड, रेन।
जो कि इस पिक्चर में भी हैं। तो इस पिक्चर को नोटिस करके और इन वर्ड्स को देख के आपको सेंटेंसेस लिखने हैं। कितने लिखने हैं? फोर। फोर यानी चार। तो देखिए फर्स्ट सेंटेंस रेन के ऊपर है, यहाँ रेन लिखा है ना क्लाउड में। फर्स्ट है रेन, तो रेन के ऊपर सेंटेंस लिखेंगे। First, the rain pours heavily. इस पिक्चर को देखकर लिखने हैं बच्चों सेंटेंसेस। अब देखो यहाँ पर क्या हो रहा है, तेज़ तेज़ बारिश चल रही है, तो उसी हिसाब से मैंने लिख दिया the rain pours heavily, यानी जो बारिश है वो तेज़ी से आ रही है या चल रही है कह सकते हैं। There are many clouds in the sky. Second word है क्लाउड्स बच्चों, तो मैंने क्लाउड के ऊपर सेंटेंस लिख दिया है पिक्चर को देख के। क्लाउड है आसमान में और कई सारे हैं, तो मैंने क्या लिखा है, कई सारे क्लाउड आसमान में हैं। There are many clouds in the sky. अब तीसरा वर्ड है पडल्स। बच्चों पडल्स का मतलब होता है, अ, बारिश से जो गड्ढे हो जाते हैं। जैसे देखिए ये रहे गड्ढे वो वाले, इनको हम पडल्स बोलते हैं। जैसे जब तेज़ तेज़ बारिश होती है ना, आपके यहाँ भी होती होगी, एक बार नोटिस करना आप, देखो बहुत तेज़ जब बारिश होती है तो क्या होता है, ज़मीन में गड्ढे हो जाते हैं पानी के, उन्हें हम कहते हैं पडल्स। देखिए इस तरीके से यहाँ पर बने हुए हैं, तो पडल्स के ऊपर सेंटेंस लिखना है। पिक्चर को देखिए बने हुए हैं ना। Due to rain there are deep puddles in the road, यानी हव-, अ, बारिश की वजह से जो रोड है ना उधर काफ़ी काफ़ी गहरे गहरे पडल्स बन गए हैं। देखिए इस तरीके से बने हुए हैं ना, इसलिए ऐसे लिख दिया है मैंने, ठीक है। आप भी लिख लेना या अपनी तरह से आप अलग सेंटेंस बना सकते हैं। अब ला-, लास्ट है अम्ब्रेला। अम्ब्रेला यानी छाता, ये वाला देखो इसने पकड़ रखा है ना। There is a girl standing with an umbrella. ये एक लड़की है जिसने अम्ब्रेला पकड़ रखा है और ये खड़ी हुई है, तो ये मैंने फोर्थ सेंटेंस में लिखा है, ठीक है। हमारे first, second, third, fourth, four चारों के चारों सेंटेंसेस कंप्लीट हो गए हैं। इसी तरीके से आप लिख सकते हैं या तो अपनी तरह से बनाकर लिख सकते हैं। ओके स्टूडेंट्स, तो यही थी आज की वर्कशीट। कैसी लगी आपको कमेंट करके बताइएगा, और कुछ भी समझ नहीं आए तो कमेंट कर दीजिएगा, और अपने सभी फ्रेंड के साथ शेयर करना, और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना। Okay students, thank you, stay home, stay safe.